परिचय। सूर्य और उसके चारों तरफ़ परिक्रमा करने वाले ग्रहों के समूह को सौर मंडल कहते हैं। सूर्य हमारे सौर मंडल का केंद्र है। ग्रह और दूसरे पिंड, जैसे धूमकेतु और क्षुद्र ग्रह सूर्य की परिक्रमा या उसके चारों तरफ़ चक्कर लगाते हैं। आइए इस पाठ में सौर मंडल के बारे में और जानें। आओ सीखें। सौर मंडल को परिभाषित करना, दिन और रात का वर्णन करना, ऋतुओं के आगमन का वर्णन करना, चंद्रमा की आठ कलाओं को बताना, मौसम और पृथ्वी पर उसके प्रभाव की व्याख्या करना। सौर मंडल। सौर मंडल में सूर्य और उसकी परिक्रमा करने वाले आठ ग्रह शामिल हैं। आठ ग्रह हैं बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून। पृथ्वी की गति। सूर्य की परिक्रमा के अतिरिक्त पृथ्वी अपने अक्ष पर भी एक लट्टू की तरह घूमती है। इसे पृथ्वी का घूर्णन कहते हैं। पृथ्वी एक चक्कर 24 घंटे में पूरा करती है। पृथ्वी की गति। पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ़ एक निश्चित पथ पर घूमती है, इसे परिक्रमा कहते हैं। परिक्रमा के कारण पृथ्वी पर ऋतुओं में परिवर्तन होता है। पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ़ एक परिक्रमा तीन सौ पैंसठ और एक बटे चार दिन, यानी एक वर्ष में पूरा करती है। परिक्रमा के दौरान पृथ्वी का जो भाग सूर्य के निकट होता है, वहाँ गर्मी होती है, और जो भाग सूर्य से दूर होता है, वहाँ ठंड होती है। चंद्रमा। चंद्रमा पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह है, जो इसके चारों तरफ़ परिक्रमा करता है। यह एक परिक्रमा 27 और तीन बटे चार दिन में पूरा करता है। पृथ्वी के उलट चंद्रमा पर हवा या पानी नहीं है, इसलिए चंद्रमा पर जीवन संभव नहीं है। चंद्रमा की कलाएँ। चंद्रमा आठ कलाओं से गुजरता है। चंद्रमा द्वारा पृथ्वी की परिक्रमा और पृथ्वी द्वारा सूर्य की परिक्रमा के कारण चंद्रमा की कलाएँ घटित होती हैं। नवचंद्र। यह वह कला है जब पृथ्वी के सामने का चंद्रमा दिखाई नहीं देता। बढ़ता बाल चंद्र। यह वह कला है जब चंद्रमा दिखाई देना शुरू होता है। प्रथम अर्धचंद्र। यह वह कला है जब चंद्रमा आधा दिखाई देता है।
बढ़ता चंद्र। यह वह कला है जब चंद्रमा आधे से ज़्यादा दिखाई देता है। पूर्ण चंद्र। यह वह कला है जब चंद्रमा पूरा दिखाई देता है। पूर्ण चंद्र के बाद चंद्रमा का आकार घटने लगता है। घटता चंद्र। यह वह कला है जो पूर्ण चंद्र के बाद आती है। इसमें चंद्रमा का छोटा हिस्सा दिखाई देना बंद कर देता है। द्वितीय अर्धचंद्र। यह कला घटता चंद्र कला के बाद आती है। इसमें चंद्रमा का आधा हिस्सा दिखाई नहीं देता। घटता बाल चंद्र। यह कला द्वितीय अर्धचंद्र कला के बाद आती है। इसमें चंद्रमा का ज़्यादातर हिस्सा दिखाई नहीं देता। घटता बाल चंद्र के बाद चंद्रमा पूर्णतः अदृश्य हो जाता है। चंद्रमा पर प्रथम मनुष्य। नील आर्मस्ट्रॉन्ग चंद्रमा पर पहुँचने वाले पहले मनुष्य थे। वे चंद्रमा पर 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को पहुँचे। एडविन ई एल्ड्रिन और माइकल कॉलिंस उनके साथ थे। वे तीनों अपोलो 11 नामक चंद्र अभियान के हिस्सा थे। उन्होंने विशेष तौर पर डिज़ाइन किया गया स्पेस सूट पहन रखा था और अपनी पीठ पर जीवन रक्षक यंत्र बाँध रखा था। उन्होंने चंद्रमा पर कई परीक्षण किए और आगे के शोध के लिए वे मृदा और शैल के नमूने लेकर आए। मौसम। किसी निश्चित समय और स्थान पर वायुमंडल की सामान्य स्थिति को मौसम कहते हैं। कुछ स्थानों पर मौसम लंबे समय तक गर्म रहता है और कुछ स्थानों पर मौसम लंबे समय तक ठंडा रहता है। किसी स्थान पर लंबे समय तक रहने वाले सामान्य मौसम को उस क्षेत्र की जलवायु कहते हैं। मौसम और जलवायु का प्रभाव। मौसम और जलवायु हमारे जीवन को विभिन्न तरीके से प्रभावित करते हैं। गर्मी के दिनों में हमें निम्न तरीकों से अपने को ठंडा रखना चाहिए। हल्के कपड़े पहनकर, पंखा, कूलर और वातानुकूलक का प्रयोग करके, शीतल पेय पीकर, आइसक्रीम खाकर। ठंड के मौसम में हम अपने आप को निम्नलिखित उपायों से गर्म रख सकते हैं। गर्म कपड़े पहनकर, रूम हीटर का प्रयोग करके, अलाव जलाकर, चाय और कॉफ़ी जैसे गर्म पेय पदार्थ पीकर।
बरसात के मौसम में हम इससे निम्नलिखित तरीकों से बच सकते हैं। घर में रहकर, छाता और बरसाती कोट पहनकर। क्या आप जानते हैं कि अत्यधिक बरसात के कारण बाढ़ भी आ सकती है? मौसम और खेती। मौसम खेती पर प्रभाव डालता है। कुछ फ़सलें जैसे आलू, टमाटर, सोयाबीन, कद्दू, मकई गर्मी के मौसम में बढ़िया होती है। बंद गोभी, सरसों, मटर, ब्रोकली, गाजर, मूली जाड़े के मौसम में अच्छी होती है। बरसात धान और चाय की फ़सल के लिए अच्छी होती है। मौसम और घर। मौसम निर्धारित करते हैं कि किसी क्षेत्र में कैसे घर होंगे। पहाड़ी क्षेत्रों में ढलवां छत वाले घर होते हैं। ढलवां छत बर्फ़ और पानी को छत पर इकट्ठा होने से रोकती है। जिन क्षेत्रों में भारी बर्फबारी होती है, उन क्षेत्रों में विशेष प्रकार के घर, जिन्हें इग्लू कहते हैं, पाए जाते हैं। भारी बरसात वाले क्षेत्रों में टिलुआ घर पाए जाते हैं। ये ज़मीन से थोड़ा ऊपर बांसों के डंडों पर बनाए जाते हैं। ऐसे घर बाढ़ से लोगों की रक्षा करते हैं। हमने क्या चर्चा की? सौर मंडल में सूर्य और उसके चारों तरफ़ परिक्रमा करने वाले आठ ग्रह शामिल हैं। पृथ्वी के घूर्णन के कारण दिन और रात होते हैं। सूर्य के चारों तरफ़ पृथ्वी की परिक्रमा से मौसम बदलते हैं। चंद्रमा पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह है। किसी क्षेत्र में किसी विशेष समय के वायुमंडल की स्थिति को मौसम कहते हैं। मौसम हमारे जीवन, खेती और घरों की बनावट को प्रभावित करते हैं।